जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक यूनिक Submarine के बारे में बताऊंगा जो करीब करीब 50 साल से भी अधिक पुराना होने के बावजूद भी अभी तक ऐसे एक रिकॉर्ड का मालिक बना हुआ है जिसे तोड़ने का क्षमता आधुनिक जनरेशन के Submarine के पास भी नहीं है। दोस्तों, मैं यहाँ पे आज पापा क्लास के Soviet Submarine के बारे में बताऊंगा जो दुनिया में सबसे fastest submarine के रिकॉर्ड को बनाया हुआ है। तो दोस्तों, पापा क्लास के Submarine के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, जब भी सबमरीनों के ऊपर चर्चा होता है तो Submarine के जिन कैरेक्टरों के ऊपर सबसे ज्यादा ध्यान दिया जाता है वो होता है बेसिकली Submarine के पानी के गहराई में जाने का क्षमता, मतलब पानी के कितने नीचे तक एक Submarine जा सकता है या पानी के नीचे कितने समय तक एक Submarine रह सकता है। इवन आजकल के नया जनरेशन के Submarine में स्टेल्थ कैरेक्टर को भी एक प्रमुखता दिया गया है, मतलब Submarine दुश्मन के सोनार से बचने में कितना ज्यादा सक्षम है। पर अगर Submarine के रफ्तार को एक प्रमुख कैरेक्टर के रूप में कभी भी जांचा जाता तो सोवियत जमाने के ये पापा क्लास के Submarine के बराबर करने के लायक कोई भी Submarine ना होता। आज से करीबन 58 ईयर पहले सोवियत यूनियन के इंजीनियरों के द्वारा एक ऐसे Submarine का निर्माण किया गया था जो अभी भी समुद्र के नीचे सबसे तेज गति से ट्रैवल करने का रिकॉर्ड अपने नाम पे रखा है। दोस्तों, इस Submarine के जब डेवलपमेंट शुरू हुआ था तब Submarine का नाम K-162 रखा गया था। बाद में इसे चेंज करके K-222 कर दिया गया, जो कि बेसिकली सोवियत जमाने के project 661 के अंतर्गत बनाया गया एक न्यूक्लियर पावर अटैक Submarine था। दोस्तों, इस Submarine का और एक सबसे बड़ा खासियत यह है कि Submarine पूरा पूरी titanium hull से बना हुआ है। टाइटेनियम वो धातु है जिसे धरती में काफी कम मात्रा में पाया जाता है और जो धरती का सबसे मजबूत धातु भी है। 1958 में सोवियत यूनियन के मिनिस्टर ऑफ काउंसिल के तरफ से ऐसे एक कॉम्प्लिकेटेड और टेक्नोलॉजिकल एडवांस Submarine निर्माण करने का प्रस्ताव को रखा गया। प्रस्ताव के तहत जिस Submarine का निर्माण किया गया ये इतना कॉम्प्लेक्स और इतना कॉम्प्लिकेटेड है कि सिर्फ एक ही Submarine बनाना संभव हो पाया। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के तहत सोवियत इंजीनियरों के द्वारा दुनिया का सबसे तेज गति Submarine को खाली निर्माण नहीं किया गया, बल्कि एक ऐसा Submarine को निर्माण किया गया जो दुनिया के महंगे तरीन Submarine भी साबित हुआ। इसके डेवलपमेंट और कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट इतना अधिक था कि इसका नाम भी उसी वजह से गोल्ड फिश रखा गया। इवन दोस्तों, Submarine को सोवियत यूनियन की तरफ से इतना यूनिक और इतना नया टेक्नोलॉजी से लैस किया जाना था कि इसके डिजाइनरों को सख्त निर्देश था कि पुराने डिजाइन मतलब पुराने सबमरीनों से डिजाइन रिलेटेड कोई भी मदद ना लिया जाए। इवन दोस्तों, ये पहला ऐसा Submarine था जो टोटली टाइटेनियम से बना हुआ था और इसके लिए सोवियत यूनियन को एक बहुत बड़ा सप्लाई चेन और ट्रायल एंड एरर जैसे मैकेनिज्मों से गुजरना पड़ा। दोस्तों, पृथ्वी में पाए जाने वाले कीमती धातुओं में से एक है टाइटेनियम। दोस्तों, इसका कीमत भी इसीलिए बहुत अधिक है क्योंकि यह अन्य धातु के साथ मिलता है और इसका प्रोसेसिंग कॉस्ट मतलब अन्य धातु से इसे बाहर निकालने में काफी ज्यादा खर्चा होता है। दोस्तों, टाइटेनियम जैसे धातु को 1791 में पहली बार खोज निकाला गया था और इसका नामकरण भी ग्रीक मैथोलॉजी के तहत हुआ। पर दोस्तों, महंगा होने के बावजूद टाइटेनियम में ऐसे कई सारे खासियत है जो इसे यूनिक भी बनाता है और इसके इस्तेमाल से Submarine को भी काफी ज्यादा ताकत मिलता है, खास करके इसका शक्तिशाली होना। टाइटेनियम स्टील से काफी गुना ज्यादा शक्तिशाली होता है, जबकि स्टील के तुलना में इसका वजन काफी हल्का भी होता है। इसी वजह से टाइटेनियम का अधिकतम इस्तेमाल फाइटर एयरक्राफ्टों में भी किया जाता है, जबकि टाइटेनियम एक ऐसा धातु है जो समुद्र के पानी या समुद्री नमी भरे हवा में जंग नहीं लगता।
अब चलिए दोस्तों, इस Submarine के कंस्ट्रक्शन और हथियार के बारे में जानते हैं। सोवियत यूनियन के द्वारा इस Submarine का कंस्ट्रक्शन यार्ड नंबर 501 में किया गया और इसे लेट डाउन मतलब तैयार करना शुरू किया गया था 28 दिसंबर 1963 में, जबकि पाँच साल बाद 21 दिसंबर 1968 में इसे लॉन्च किया गया और इसके करीबन एक साल बाद 31 दिसंबर 1969 में इसे सोवियत नेवी में ऑपरेशनली शामिल किया गया। दोस्तों, इस Submarine को पावर देने के लिए सोवियत यूनियन की तरफ़ से दो V M five light water reactor का इस्तेमाल किया गया था, जो मिल के करीबन एक सौ सतहत्तर मेगावाट पावर जनरेट कर सकता था। इस पावर का इस्तेमाल करके दो साइड में दो शाफ्ट को घुमाया जाता था, जिसके बदौलत ये Submarine इतना तेज गति वाला Submarine बन सका। इवन दोस्तों, इस Submarine में किसी तरीके का कोई भी डीजल जनरेटर नहीं था और इस वजह से इमरजेंसी में Submarine का एकमात्र पावर सोर्स Submarine में इस्तेमाल होने वाले बैटरी ही था। दोस्तों, Submarine उस समय के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी था और करीब करीब इसका वज़न 7000 टन के आसपास था। Submarine का डिज़ाइन दो हल वाला डिज़ाइन था, जबकि इसका लंबाई करीबन 107 मीटर और इसे ऑपरेट करने के लिए करीब करीब 82 क्रू मेंबर जिनमें ऑफिसर्स और सेलर्स थे, इसका आवश्यकता होता था। दोस्तों, इस Submarine का प्रमुख हथियार था पी सेवेंटी अमेटिस्ट मिसाइल, जो कि 65 किलोमीटर रेंज वाला एक क्रूज मिसाइल है। सोवियत यूनियन की तरफ़ से इस Submarine का निर्माण बेसिकली दुश्मन के कैरियर स्ट्राइक ग्रुपों को इंटरसेप्ट और उसके ऊपर हमला करने के लिए किया गया था और ये पहला ऐसा Submarine बना जिसमें Submarine लॉन्च क्रूज मिसाइलों को भी डिप्लॉय किया गया। Submarine लॉन्च क्रूज मिसाइल के अलावा Submarine में सेल्फ डिफेंस के लिए चार टॉर्पेडो ट्यूब भी था और करीबन Submarine में बारह टॉर्पेडो को भी स्टोर करने का जगह था। दोस्तों, अब चलिए Submarine के रफ्तार के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, Submarine में इस्तेमाल होने वाले दो पावरफुल न्यूक्लियर रिएक्टर और इसके हल्के वज़न के titanium hull के वजह से ये Submarine इतने ज़्यादा रफ्तार में ट्रैवल करने वाला Submarine बन सका। ट्रायल के दरमियान ये रिकॉर्ड किया गया था कि ये जो Submarine है, ये अधिकतम 82 किलोमीटर पर आवर मतलब करीब करीब 44 नॉट्स के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। जबकि बाद में कई बार यह भी रिपोर्ट किया गया है कि Submarine का अधिकतम रफ्तार इससे भी अधिक था। जबकि वहीं पे अगर आधुनिक जनरेशन के अमेरिकी लॉस एंजलिस क्लास के न्यूक्लियर अटैक सबमरीनों को देखा जाए तो ये सिर्फ़ 37 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ही ट्रैवल कर सकता है। और फ़िलहाल दुनिया में जितना भी न्यूक्लियर पावर अटैक Submarine है, ज़्यादातर सबमरीनों का रफ्तार इसके आधे के बराबर ही है। पर दोस्तों, ऐसे अधिक रफ्तार के वजह से कई कई समय में इस Submarine को कई सारे मुश्किलों से भी गुजरना पड़ा, खास करके रफ्तार के वजह से पैदा होने वाला नॉइज़ Submarine के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बना। पर फिर भी जितना दिन ये Submarine सर्विस में था, ये सोवियत नेवी के इंजीनियरिंग और ताकत का एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम्पल था। 1980 में Submarine के न्यूक्लियर रिएक्टर कुछ कारणों के वजह से डैमेज हो गया, जबकि इसके चार साल के बाद Submarine को एक्टिव ड्यूटी से हटा के रिज़र्व में रख दिया गया। और 1999 में Submarine में जो फ्लैग था उसे भी डाउन कर दिया गया। इसका मतलब ये 1999 में ही सर्विस से रिटायर कर दिया गया और 2010 के रिपोर्ट के मुताबिक 2010 में Submarine को रशिया के द्वारा स्क्रैप कर दिया गया। दोस्तों, अब चलिए Submarine के स्पेसिफिकेशन और कुछ अन्य खासियतों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, सोवियत जमाने में बनाया हुआ ये Submarine का लंबाई करीबन 107 मीटर मतलब 350 फीट और 9 इंच के आसपास था, जबकि इसका चौड़ाई करीब करीब 11.6 मीटर मतलब 38 फीट 1 इंच के आसपास था और इसका ड्राफ्ट 8 मीटर मतलब करीब करीब 26 फीट 3 इंच के आसपास था। जबकि सबमरीन का सरफेस वज़न करीबन 5280 टन के आसपास था और इसका सबमराइज्ड वज़न मतलब पानी के नीचे वाला वज़न करीब करीब 7000 टन के आसपास था। इवन दोस्तों, ये जो सबमरीन था, ये खाली तेज गति से ट्रैवल नहीं कर सकता था, बल्कि करीबन सत्तर दिन तक समुद्र के अंदर अपने ऑपरेशनों को अंजाम देने का कैपेबल भी था। इवन ये करीबन 400 मीटर मतलब करीब करीब 1312 फीट के गहराई तक जाके भी ऑपरेशनों को अंजाम देने का क्षमता रखता था। और जिस समय का ये सबमरीन है, उस समय काफ़ी कम सबमरीनों के पास ही इतना गहराई तक जाके ऑपरेशनों को अंजाम देने का क्षमता था। इवन पचास साल से भी अधिक पहले के डिज़ाइन होने के बावजूद इस सबमरीन में कई तरीके के आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंटों को लगाया गया था, जिनमें sonar system, torpedo fire control system, navigation system, missile detection के लिए अलग से sonar system, friend and foe detection के लिए रडार सिस्टम और उस समय के सबसे आधुनिक रेडियो इंटेलिजेंस सिस्टम भी शामिल था। दोस्तों, हथियार के रूप में इसमें टोटल 10 अलग अलग ट्यूब में अलग अलग पी सेवेंटी एमिटेस्ट मिसाइलों को तैनात किया गया था, जिनमें से हर एक मिसाइल का रेंज करीब करीब 65 किलोमीटर के आसपास था। और दोस्तों, ये एक ऐसा मिसाइल है जो कन्वेंशनल वॉरहेड के साथ साथ परमाणु वॉरहेड को भी कैरी करने का क्षमता रखता है और ये करीबन मार्क 0.9 के रफ्तार से ट्रैवल करने का भी क्षमता रखता है। वज़न में ये मिसाइल सिर्फ़ साढ़े तीन हज़ार किलोग्राम का था, जबकि इसमें 530 किलोग्राम के वॉरहेड लगाने का क्षमता था। इवन इस मिसाइलों का इस्तेमाल सोवियत यूनियन के अलावा रशिया के द्वारा भी किया गया और भारत भी इन मिसाइलों का इस्तेमाल कर चुका है। मिसाइलों के अलावा इसमें 533 मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब था, जिसके द्वारा सेट 53 एंटी सबमरीन टॉर्पेडो को दागा जा सकता था। पर दोस्तों, ये सबमरीन का रफ्तार ही इसका सबसे बड़ा ताकत था, जिसकी वजह से एक तरीके से इसका पीछा करना जहाँ पे लगभग नामुमकिन था तो वहीं पे दुश्मन के लिए इसके पहुँच से तेज गति से बाहर निकल जाना भी एक तरीके से नामुमकिन था। इवन अगर ये इतना कॉस्टली सबमरीन नहीं होता तो माना जा रहा था कि ऐसे सबमरीनों को बड़े संख्या में सोवियत यूनियन अपने बेड़े में शामिल करने का भी इरादा बनाया था, ताकि अमेरिका के बड़े आकार के कैरियर स्ट्राइक ग्रुपों को काउंटर किया जा सके। तो दोस्तों, यह था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।